V K News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।
नमस्कार, मैं अभिराज और आप देख रहे हैं VK News. uttar pradesh में अपराधियों की उल्टी गिनती चालू है। हर तरफ यूपी पुलिस की गोली अपराधियों पर कहर बनकर टूट रही है। वहीं दूसरी तरफ योगी का bulldozer गुंडे बदमाशों की अवैध संपत्तियों पर कहर बरपा रहा है। बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को ताश के पत्तों की तरह धराशायी किया जा रहा है। ताजा मामला यूपी के bareilly से सामने आया है, जहां पर बीडीए की टीम ने गुरुवार को नकटिया में स्मैक तस्कर इस्लाम के मकान पर bulldozer चलाकर उसे जमीन दोस्त कर दिया। ये कार्रवाई बीडीए की टीम ने की है और कार्रवाई के दौरान कैंट और फरीदपुर पुलिस भी मौके पर मौजूद रही और भारी पुलिस बल को वहां पे तैनात किया गया। आपको बता दें कि फरीदपुर के गांव बहरा के रहने वाले इस्लाम चर्चित इनामी स्मैक तस्कर तैमूर उर्फ भोला का साथी है। भोला इन दिनों दिल्ली की जेल में बंद है। अभी तक कुछ वक्त पहले ही योगी सरकार ने नशे के कारोबारियों के खिलाफ जंग छेड़कर उनका बिगुल फूका था और जिसके बाद से यूपी पुलिस लगातार इन तस्करों की धरपकड़ में लगी हुई थी। और वहीं दूसरी तरफ लगे हाथ योगी का bulldozer उनकी काली कमाई के साम्राज्य को ध्वस्त कर रहा था। आइए अब आपको सुनाते हैं इस मामले की जानकारी देते हुए पुलिस अधिकारी का क्या कुछ कहना है।
थाना कैंट के अंतर्गत एक महिला है शाहिदा, जो पत्नी है इस्लाम की, ये रहने वाले फरीदपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत में इनका एक भवन था जो bareilly विकास प्राधिकरण के जो मानचित्र या उसके जो उसके जो गाइडलाइंस है उसके अनुरूप नहीं था और न इन्होंने अनुमति ली थी। तो उसी के आधार पर bareilly विकास प्राधिकरण के द्वारा इसमें इनको जो नोटिस दिया गया था और उसकी इन्होंने उसको डिमोलिश किया है और साथ में वहाँ पुलिस बल उपलब्ध कराया गया था जिससे कि कोई कानून व्यवस्था की समस्या ना हो। और साथ ही साथ जो ये महिला है इसके जो पति है वो पूर्व में जो एन डी पी एस जो मादक तस्करों के जो पदार्थ हैं उसमें भी ये जेल में है और उसके खिलाफ भी इसमें पूर्व में भी कार्रवाई की गई है।
हालांकि ये कोई पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी बिल्डिंगों को कई बिल्डिंगों को पहले ही गिरा चुके हैं और ऐसे में इन कार्रवाइयों से ऐसा लगने लगा है कि bareilly में स्मैक तस्करों पर अब बीडीए का bulldozer यानी कि योगी का bulldozer भारी पड़ने वाला है, क्योंकि पिछले कुछ वक्त से bareilly में ड्रग्स के मामले लगातार सामने आ रहे थे। या फिर यूं कहें कि bareilly इन दिनों तस्करों का अड्डा बन चुका था, उनका गढ़ बन चुका था। लेकिन योगी राज में किसी भी अपराधी का गढ़ बन जाए ऐसा कैसे हो सकता है? तो लीजिए फिर चल गया bulldozer और एक और अपराधी के काली कमाई से खड़े किए हुए काले साम्राज्य को ध्वस्त कर दिया गया। अब इस कार्रवाई पर और योगी पुलिस की, यूपी पुलिस की एक्शन पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं और देखते रहें VK News. धन्यवाद।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला twenty four by seven digital news channel V K News, राष्ट्र के नाम।